हलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई किचिन आज मैं आपके लिए लेसुन की बहुत ही टेस्टी चटनी की एक रेसिपी लेके आई हूँ यह मैंने लेसुन की चटनी बना के तयार की है और आपको यह रेसिपी फ्रेंड्स अच्छी लगे तो इस वीडियो पर लाइक बना और शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बराबर में बैल आइकन का बटन है उसे भी आप प्रेस कर लीजिए जिससे कि आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा तो आईए शुरू करते हैं इस लेसुन की चटनी को बनाना तो यह मैंने तीन लेसुन की कलियों को छील लिया है लगबग चालिस के सम्थिंग यह कली होंगी और इन्हें अब हम इस खलड में डालके अच्छे से हमें कूट लेना है हमें इसको दरदरा पेस्ट नहीं चाहिए इसलिए देखिए थोड़ी थोड़ी करके हम इन लैसुन की कलियों को इसमें कूट लेंगे इस तरह से देखिए अगर इस पर यह जो ग्लीन वाला यह पार्ट है इसे रिमूफ करते जाएंगे क्योंकि यह हमारी अच्छे से पकी हुई कलिया है और इसी तरह से हम सारी कलियों को इसमें कूट के एक बरतन में रखेंगे देखिए हमने इसे कूट लिया है अगर आपको ऐसा पसंद नहीं हूँ तो आप लैसुन को पेस्ट के फॉर्म में भी यूज कर सकते हैं यह मैंने एक चमचा यानी वन टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च लिये और इसका हम एक पेस्ट बनाएंगे तो इसमें मैं थोड़ा सा पानी एड़ कर रही हूँ इससे जो कलर है बहुत ही अच्छा आएगा देगे हमने यह पेस्ट इसका बना लिया है अभी से हम अलग रखेंगे मैंने एक पैन में दो चमचा तेल को गरम करने रख दिया है यह मैंने सरसो का तेल लिया है आप रेगुलर ओईल जो भी यूज करते हो वो ले सकते हैं देखिए तेल गरम हो चुका है अब इसमें मैं एक चमच जीरा डाल रही हूँ जीरा को हम स्प्लेटर होने देंगे देखिए जीरा अच्छे से भून गया है अब इसमें हम यह लैसुन का पेस्ट डालेंगे और फ्लेम को हमें लोही रखना है लैसुन को हमें चलाते हुए एक मिनट तक बून लेना है इसे हमें लगातार चलाते हुए ही बूनना है आप बीच में इसे चलाना बंद नहीं कीजिएगा नहीं तो कहीं से लैसुन जल जाएगी और आप चाहें तो इसका पेस्ट भी यूज कर सकते हैं लैसुन बहुत ही फाइदा करता है अगर आपके गुटनों में दर्द हो तो लैसुन को आप जरूर कंज्यूम कीजिए अपनी डेली डाइट में जरूर शामिल कीजिए तो यह चटनी बनाके आप 15 से 15 दिन तक अराम से इसे रख कर खा सकते हैं देखिए लैसुन भुण चुका है अब इसमेई में यह जो हमने पेस्ट बनाया था कश्मीरी लाल मिर्च का इसे एड़ कर दूँगी थोड़ा सा पानी एड़ करेंगे और इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे कश्मीरी लाल मिर्च खाने में तीखी नहीं होती है और इससे कलर है बहुत ही अच्छा आता है आप कश्मीरी लाल मिर्च सबजियों में जरूर डाला कीजिए इससे आपकी जो भी सबजी आप बना रहे हैं उसका कलर बहुत ही अच्छा आएगा अगर आप शाही सबजियां बना रहे हैं शाही पनीर कोफते तो इसमें आप कश्मीरी लाल मिर्च का यूज करें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इसे एड करने से देखिए इसमें मैं थोड़ा सा पानी और एड कर रही हूं इसमें मैंने एक चौथाई कप पानी एड किया है और फ्लेम को मैंने लो ही रखा है जिससे ये अच्छे से पक जाएगी अब मैं इसमें नमक एड कर रही हूं एक चमर्ठ धनिया पिसवर एड कर रही हूं आप चाहें तो साबुत धनिय को भी कूटके इसमें एड कर सकते हैं उसका भी फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है देखिए इसे हमने दो से तीन मिनट तक अच्छे से पका लिया है यह अ मैंने इसमें ज्यादा मसाले एड नहीं किया है और इसकी कंसिस्टेंसी आप अपने एकॉर्डिंग रख सकते हैं क्योंकि चटनी थोड़ी गाड़ी ही अच्छी लगती है इसलिए मैंने इससे एकडम गाड़ा कर लिया है अगर आप थोड़ी पतली खाना पसंद करते हैं तो इसको थोड़ा पतला भी रख सकते हैं अब मैं फ्लेम को आफ करूँगी देखिए मैंने फ्लेम को आफ कर दिया है और अब मैं इस स्टेज पे इसमें एक चमश दही डाल रही हूं अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है दही को हमने गैस को आफ करने के बाद ही एड करना है इसमें अभी इतनी हीट है कि दही इसमें अच्छे से मिक्स्ट अप हो जाएगा तो अब हमारी लेसुन की जो चटनी है वो बनके तयार है अब हम इसे सर्फ करेंगे देखिए यह हमारी लेसुन की चटनी बनके तयार है बहुत ही टेस्टी लगती है अगर आप लेसुन खाते है तो इस चटनी को बनाके एक बाद जरूर ट्राइग कीजिए और सर्दी का मौसम चल रहा है और इसमें लेसुन आप अच्छी क्वांटिटी में कंज्यूम कर सकते हैं यह लेसुन गरम होती है तो इसकी वज़े से गर्मी में बहुत जादा लेसुन नहीं खानी चाहिए तो इस सर्दी के मौसम में इस लेसुन को चटनी को एक बार बनाके जरूर देखिए और आपको यह वीडियो पसंद आई हो फ्रेंट्स तो इस पर लाइक और शेयर जरूर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आईए तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत मिस्कीजिए गो